हेलो गाइज दिस शुई्आट और गाइज वीव ने कर दिया है अपना विव फीक 9 स्मार्टफोन को लॉंच फ्यक अइस एक स्मार्टपोन को ने है । यूद्टी अगतिक स्मार्टफोन और इसका फ्रैसे 22,990 और हमरे पास अब और इसका प्राइज है 15,000 और पर्फोन है, इस स्मार्पोन सेल्फी भी बोल सकते विथी है। वीवे का वीC9 और रेढम eigo 5 pro, तो हीस विडियो में करणा वीवा किकेृषब केकेशनका बेस्ट काया और और बोलूँगा कि आपको क्या 23,000 रुपे खर्चे करना चाहिए, वीवो V9 के लिए या फिर 15,000 for the Redmi Note 5 Pro, तो गाइस ये वीडियो एकदम एंटक देखते रहे हैं, आशा करते हैं कि आपके सारे डाउट्स हो जाएगा क्लियार, तो ये वीडियो है, वीवो V9 वर्सेज रेद दोनों डिवाइस की डिस्प्ले और डिजाइनिंग के बारे में, तो गाइस ये बोलना ही होगा कि वीवो का इस स्मार्टफोन का डिजाइन है बहुत ही अच्छा, वीवो V9 का डिजाइन है बहुत ही अच्छा, फास्ट इंप्रेशन, अगर आप फास्ट स्मार्टफोन को देखेंगे तो आपको बहुत ही अच्छा लगएगा इस स्मार्टफोन को देखकर क्योंकि गाइस वीव वी 9 है आइफोन 10 इंस्पार्टफोन हमें इस डिवाइस में देखने को मिलता है आइफोन 10 लाइक नॉच और पीछे की तरह कैमेरा प्लेस्मेंट है आइफोन 10 की तरह इंस्पार आइफोन 10 इंस्पार आइफोन 10 की तरह हमें रिटिकली फ्लेस कैमेरा देखने को मिलता है वीव वी 9 स्मार्टफोन में और वीव वी 9 है प्लास्टिक बोडी तो हाइलेट डिजयन है इसका आइफोन 10 की तरह नॉच जो बहुत यह कमाल का लगता है और ओबर वी हमें देखने को मिलता है वीव का ब्रांडिंग तो गाइस बात कर अगर डिस्प्ले साइज की तो वीव वी 9 में हमें देखने को मिलता है 6.3 इंच का तो गाइस उसका design भी अच्छा ही है उसके price range में उसका design अच्छा ही है और उस device में देखने को मिलता है metal body और गाइस finger spinner sensor हमें देखने को मिलता है Redmi Note 5 Pro की rear panel में और उसका camera भी vertically play से iPhone 10 की तराफ और बात कर अगर display size की तो उस device में हमें देखने का मिलता है 5.99 इंच का एक Full HD Plus डिस्पले और गाइस ये डिवी जाता है 18x9 aspect ratio के साथ जो निव aspect ratio है तो गाइस बात कर अगर designing की तो इस section में winner है Vivo Vivo 9 उसमें हमें अच्छा design देखने का मिलता है और first impression अच्छा होगा Vivo V9 का ही तो अब बात करते हैं इस device की specification की बारे में तो Vivo V9 में हमें देखने का मिलता है Qualcomm Snapdragon 626 का chipset साथ ही साथ Adreno 506 का GPU और बात करेंगर RAM variant की तो ये device आता है 4GB की RAM के साथ तो internal storage है इसका 64GB और हम कर पाएंगे expand memory via microSD card up to 256GB और गाइस इस device में हमें देखने का मिलता है dedicated microSD card slot जो की बहुत ही अच्छा है और गाइस इस device में हमें कुछ AI feature भी देखने को मिलता है face unlock feature भी हमें देखने को मिलता है हाला कि hardware नहीं है front camera से यह काम करता है और battery capacity के बाद करें तो battery capacity हमें देखने को मिलता है Vivo V9 में 3260mAh के battery capacity और fast charging हमें नहीं देखने को मिलता है बात कर अगर operating system की तो यहाँ पर custom operating system हमें देखने को मिलता है Vivo का funtouch 4.0 based Android Oreo हमें देखने को मिलता है Vivo V9 में जो की बहुत ही अच्छा है और बात कर अगर Redmi Note 5 Pro की तो उसमें हमें बहुत ही अच्छा प्रोसेसर देखने को मिलता है Dan the Viva V9 हमें Redmi Note 5 Pro में देखने को मिलता है Qualcomm Snapdragon 636 का चीप सेट जो की है Octa-Core CPU और इसका Clock Frequency है 1.8 GHz Adeno 509 का GPU हमें देखने को मिलता है Redmi Note 5 Pro में और बात कर अगर RAM variant की तो यह device आता है 2 RAM variant के साथ जो की 4GB और 6GB और बात कर अगर internal storage की तो यह device आता है 64GB internal storage के साथ और इस device में हमें dedicated MicroSD Kart slot नहीं देखने में मिलता है यह एक कौन से हमें देखने में मिलता है इस device में hybrid slot हमें इस device में face unlock feature भी देखने को मिलता है और बातकर अगर battery capacity की तो यह चिछ डिबाइस का battery capacity बहुत अच्छा है देंदन धाn Vivo V9 हमें इस डिबाइस में देखने हमें 4000 बैले थे battery capacity जो की बहुत ही पदा है और backup भी हमें बहुत ही मिले। बात कर अगर Vivo V9 की camera section की तो यह है camera centric smartphone इसका camera है बहुत ही अच्छा बहुत ही अच्छा camera हमें देखने को मिलता है Vivo V9 में Vivo V9 की camera में हमें AI based feature देखने को मिलता है जो कि बहुत ही अच्छा है और इसके बचे से ही हम बहुत ही अच्छा-च्छा picture फिक्चर्स क्लिक पाएंगे with वीव Nich और बातकर अबर सेंसर की तो दून के मेरे सेंसर हमें देखने को मिलता है विव के रर पैनल में और बातकर interact 카ichi चेंसर हमें देखने को मेठों 16S Max 5 गंप सेंसर और पनल अब डीव बेकल मेरे कट प्ड़ंडय को सेंसर Vivo V9 में AI-based beautified camera application, video call beautification mode हमें देखने को मिलता है, AR sticker भी हमें देखने को मिलता है, जो की बहुत ही अच्छा है, portrait mode भी देखने को हमें मिलता है, इसके बज़े से हम बहुत ही अच्छा अच्छा है, bokeh depth of field वाला pictures क्लिक पाएंगे with the rear camera, और front camera तो बहुत ही अच्छा ही है, और rear panel of the Redmi Note 5 Pro, और बात कर अगर aperture की तो हमें देखने को मिलता है, F2.2 और F2.0 respectively, और गाइस बात कर अगर Redmi Note 5 Pro की front camera की, तो front पे हमें देखने को मिलता है, 20-meter visual का camera, ये भी वो जितना अच्छा नहीं है, लेकिन हम decent quality का picture क्लिक कर पाएंगे with the help of the Redmi Note 5 Pro, और guys, Redmi Note 5 Pro की front पे हमें LED flash देखने को मिलता है, लेकिन Vivo V9 में हमें कोई selfie flash देखने को नहीं मिलता है, तो guys, undoubtedly camera तो अच्छा है Vivo V9 का, ये तो हमें मनना ही होगा, लेकिन guys, Redmi Note 5 Pro का भी अच्छा है उसकी budget में, तो guys, अब बात करते हैं मेरे opinion की, honestly guys, 23,000 की price range में मुझे ये smartphone Vivo V9 बिल्कुल पसंद नह लेकिन guys, 23,000 में हमें मिलना चाहिए था Qualcomm's Snapdragon 636 का chipset, साथी साथ 6GB का RAM और 128GB का internal storage हमें तो मिलना ही चाहिए था 23,000 की price range में, हमें सर्फ मिलता है 23,000 की price range में design, अच्छा सा design और अच्छा सा camera, तो कह सेलफी के लिए आप 23,000 रुपे खर्च करोगे Vivo V9 में, और Vivo V9 में हमे plastic body देखने को मिलता है, अगर 23,000 में grass body या फिर metal body भी मिलता, तो भी अच्छा होता, लेकिन guys, performance की बात करें, तो performance इस से Vivo V9 से Redmi Note 5 Pro का बहुत ही अच्छा है, कि उसमें हमें देखने को मिलता है Qualcomm Snapdragon 636 का chipset, Vivo V9 का भी अच्छा है, लेकिन guys, बहुत ही अच्छा है Redmi Note 5 Pro का, ह value for money तो Redmi Note 5 Pro है ही, लेकिन Vivo V9 नहीं है, लेकिन guys, if you don't care about money, if you don't care about the budget, आपको चाहिए अगर एक अच्छा सा camera और अच्छा सा design, तो आप Vivo V9 खरीद सकते हैं, या फिर अगर आप एक अच्छा सा performance वाला smartphone चाहते है, वो भी value for money smartphone चाहते, तो आप Redmi Note 5 Pro बेज जग ले सकते है उसका performance बहुत ही अच्छा है, camera भी अच्छा है, लेकिन Vivo V9 जे सा अच्छा नहीं है, लेकिन अच्छा है, Vivo V9 में हमें AI based कुछ feature मिल रहा है, camera में वो तो अच्छा ही है, और इसके बज़र से ही हम बहुत ही अच्छा अच्छा pictures क्लिक कर पाएंगे, design तो आपको अच्छा है, इसलिए 33 रुपे, और गाइस battery backup भी उतना अच्छा नहीं है, हमें Redmi Note 5 Pro में ज्यादा अच्छा battery backup देखने हो मिलता है, और Vivo V9 में fast charging भी नहीं मिलता है, तो बैटरी तो ज्यादा नहीं है ठीक ही, लेकिन fast charging भी नहीं मिल रहा है Vivo V9 में, हमें Vivo V9 में कोई EIS नहीं मिल और Redmi Note 5 Pro में आपको EIS मिलता है, उससे आप अच्छा अच्छा वीडियो कैप्चर कर पाएंगे, तो guys overall बात करें, तो if you don't care about money and budget, अगर आपको चाहिए एक अच्छा सा design वाला smartphone और अच्छा camera वाला smartphone तो आप Vivo V9 ले सकते हैं, बेज़जक लेकिन guys अगर आपको चाहिए performance और आप चाहिते हैं एक value for smartphone, value for money smartphone लेने को, तो आप Redmi Note 5 Pro ले सकते हैं, वो भी बहुत अच्छा एक smartphone है, तो overall guys Vivo V9 is not a value for money smartphone, इसका pricing होना चाहिए तो 17,000, लेकिन 23,000 में भी अगर हमको मिलता Qualcomm Snapdragon 636, minimum 636, और 6GB RAM, 120GB Storage, First Charging Capabilities, तो ये value for money हो सकता था 23,000 में, लेकिन 23,000 में हमें कुछ भी नहीं मिलता है, सर्फ camera मिलता है, और guys, दोनों device का ही एक concept, दोनों device में ही हमें देखने को नहीं मिलता, USB Type-C port, micro USB port हमें देखने को मिलता है, इन दोनों device में ही, क्या क्या रहे हो guys, USB Type-C port is future, तो guys, अगर आप Vivo V9 खरीदना चाहते हो, तो sales शुरू होगा 2nd April में, और इसका price है 22,990, और अगर आप Redmi Note 5 Pro खरीदना चाहते हो, तो आप खरीद सकते हो, Flipkart T flash sale में ये available होता है, मानता हूँ, बहुत सारी लोग ये खरीद नहीं पाये है, और इसका pricing है 4GB plus 64GB जो variant है, वो हमें मिलता है 13999 में, और जो 6GB plus 64GB वाला variant है, तो अगर आप लोग इन में से कोई smartphone खरीदना चाहते हैं, तो नीचे आपको link मिल जाएगा, वो ही सही खरीदना, तो बस इतना है, इस video में उमिद करते हैं, कि आपको ये comparison अच्छा लगा है, और अच्छा लगा तो like कर दिजिए, share कर दिजिए, और अगर आपको कोई doubt है, ट्विटर पे और इंस्ट्रागम में, और लिंक्स आपको निचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो गास, पिलग तो ये इतना ही, मेरा नमे स्वाई का अधर मैं मिल था, आपसे करने ये एक्साइटिंग वीडियो में, तब तक कि लिए जाए हिंद, बंदे मातरंग झाल